के एक दिन बाद ही महर्षि कर्दम समाधि में स्थित हो गए, क्योंकि देवी देवहूति को अपनी सुंदरता का बड़ा अभिमान था। इसीलिए उसका अभिमान नष्ट करने के लिए, क्योंकि जो महर्षि होते हैं, ऋषि होते हैं, वह भूत भविष्य वर्तमान तीनों की बात जानते हैं, तो अपनी पत्नी की बात क्यों नहीं जानेंगे। इसीलिए अपनी पत्नी का अभिमान नष्ट करने के लिए उन्होंने शादी के एक दिन बाद ही समाधि लगा दी, तो देवी देवहूति का बचा कुचा अभिमान भी नष्ट हो गया। उसने अपने सारे आभूषण उतार दिए, जो राजसी वस्त्र थे वह भी उतारे, और केवल एक सन्यासिनी के वेश में अपने पति महर्षि कर्दम की सेवा करने लगी। क्योंकि महर्षि कर्दम तो समाधि में स्थित थे, इसीलिए उनका उनकी सेवा करना, उन्हें स्वच्छ रखना, इस प्रकार प्रतिदिन देवी देवहूति उनकी सेवा करने लगी और मन में केवल एक ही भाव रखती है कि भोग सो रोग सम भूषण भारू, यम यातना सरिस संसारू। भोग रोग सम भारू, यम यातना सरिस संसारो, प्राणनाथ तुम बिन जग माही, प्राणनाथ मोकहूँ सुखद कतहु कछु नाही, मोकहूँ सुखद कतहु कछु नाही, प्राणनाथ तुम बिन जग माही, प्राणनाथ मोकहूँ सुखद कतहु कछु नाही, मोकहूँ सुखद कतहु कछु नाही। देवी देवहूति ने मन में यही विचार कर रखा है कि जब मेरे पतिदेव ही समाधि में स्थित हैं तो मैं किसके लिए श्रृंगार करूं, किसको दिखाने के लिए श्रृंगार करूं। परंतु आजकल का समय ही उल्टा है। पहले के जमाने में जो स्त्रियां होती थी वह रात्रि में श्रृंगार करती थी, क्योंकि दिन भर पतिदेव घर से बाहर रहते थे और रात्रि में जब आते थे तो अपने पति को दिखाने के लिए वह श्रृंगार करती थी। परंतु आजकल आजकल जो पतिदेव चाहे घर में हो या बाहर, श्रृंगार तो जरूरी है। इसीलिए देवी देवहूति ने अपने सारे श्रृंगार उतार दिए, केवल सन्यासिनी के वेश में उनकी सेवा करती रही। बहुत समय बीत गया। जब महर्षि कर्दम की समाधि टूटी तो उन्होंने देखा कि एक स्त्री मेरी सेवा कर रही है। महर्षियों की मस्ती देखिए, वह ऐसी समाधि में स्थित हो जाते हैं कि अपने देह की सुध ही नहीं रहती। महर्षि कर्दम अपनी पत्नी को ही भूल गए और कहने लगे, देवी तुम कौन हो और मेरे सम्मुख इस प्रकार की मेरी सेवा क्यों कर रही हो? तब देवी देवहूति कहने लगी, वाह महाराज, ऐसी कौन सी समाधि लगाई जो अपनी पत्नी को ही भूल गए। तब महर्षि कर्दम को स्मरण आया कि अरे हमारा तो विवाह हुआ था। जब उन्होंने देखा कि तब से देवी देवहूति मेरी सेवा कर रही है तो उनका हृदय करुणा से भर गया और कहने लगे, तुष्टोऽहमद्य तव मान विमान दाया, शुश्रूषया परमया परया च भक्त्या। देवी देवहूति, मैं तुम्हारी सेवा से बहुत प्रसन्न हुआ हूं, क्योंकि जिस शरीर के स्वार्थ को लेकर मनुष्य दूसरे शरीर की हत्या कर देता है, अपने शरीर को बचाने के लिए दूसरा शरीर देखता ही नहीं, उस शरीर को तुमने भूलकर केवल अपने पति मेरी सेवा की है, इससे बढ़कर और क्या सेवा हो सकती है। इसीलिए आज मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूं, मांगो, तुम मुझसे क्या मांगती हो? तो देवी देवहूति कहने लगी, महाराज आप जैसे समर्थ पति को पाकर मेरी सारी कामनाएं पूर्ण हो चुकी हैं, क्योंकि आप योगेश्वर हैं, आप सब कुछ कर सकते हैं। लेकिन जब आपने कहा ही है कि कुछ मांगो, तो आपके सम्मान के लिए मैं केवल इतना ही कहना चाहती हूं कि यदि हमारा विवाह हुआ उतना समय बीत गया, परंतु एक भी संतान नहीं हुई, क्योंकि गृहस्थ में जब तक संतान न हो जाए तो उस गृहस्थी गृहस्थी भी सूनी हो जाती है। तो महर्षि कर्दम भी देवी देवहूति का संकेत समझ गए और विमानम कामकम सत्तस्तरिहे वा विरचीकरत, कामक नाम का विमान उसी समय प्रकट किया जो कामना के अनुसार कहीं भी जा सकता था। आजकल तो डीजल डालो, पेट्रोल डालो, परंतु उसे आपका जहां भी मन है वहां ले जा सकते हैं। कुंभ का पर्व हो रहा है तो आपका मन हुआ कि कुंभ में त्रिवेणी का स्नान कर लिया जाए, तो उसी समय जिस समय मन हुआ उसी समय आप स्नान भी कर लेंगे। आपने सोचा कि अमेरिका जाना चाहिए, तो जैसे ही सोचेंगे वैसे ही वहां पहुंच जाएंगे। इस प्रकार का विमान महर्षि कर्दम ने देवी देवहूति के लिए प्रकट किया।
देवी देवहूति और महर्षि कर्दम ने बहुत काल तक उस विमान में विहार किया। सारे देवताओं के वन में, घाटियों में, न जाने कितने वनों में वह घूमते रहे। जो देवताओं को भी भोग भोग दुर्लभ हैं, उन भोगों का उन्होंने भोग किया। देवी देवहूति की सारी कामनाएं पूर्ण हो गई। ऐसे संतुष्ट पति को पाकर वह बड़ी प्रसन्न हुई और कालांतर में उनके गर्भ से नौ कन्याओं का जन्म हुआ। कला, अनुसूया, श्रद्धा, हविर्भू, गति, क्रिया, ख्याति और अरुंधति, ऐसी तपस्विनी कन्याओं का जन्म हुआ। तो महर्षि कर्दम ने शर्त रखी थी कि जैसे ही कोई पुत्र होगा या संतान होगी तो मैं संन्यास लेकर चला जाऊंगा। तो जैसे ही महर्षि कर्दम जाने लगे तो देवी देवहूति ने उनके चरण पकड़ लिए और कहने लगी, प्रभु मैं आपको जाने से नहीं रोकूंगी, परंतु आप थोड़ा केवल मेरी स्थिति में विचार तो कीजिए। हमारे घर में नौ कन्याएं हैं और मैं बेचारी अकेली रह जाऊंगी। समय बीतने पर इन कन्याओं का विवाह भी करने करना पड़ेगा। अब नौ कन्याओं का विवाह करने के लिए मैं कहाँ कहाँ भागूंगी और आप जा रहे हैं संन्यास लेने, तो आप जैसे समर्थ पति को पाकर भी यदि मेरा बुढ़ापा अकेले में बीतेगा तो सारा संसार आपका ही अपमान करेगा। तो महर्षि कर्दम को स्मरण आ गया कि भगवान ने, जब मैं तपस्या कर रहा था तो भगवान ने मुझे वरदान दिया था कि कर्दम जी आप तपस्या करो, आप गृहस्थ में जाओ, तो आपके ऋषि पुत्रों के साथ भगवान कपिल की स्तुति गाने के लिए आए। और ब्रह्मा जी देवी देवहूति से कहते हैं कि देवी, लोके कपिल इत्याख्यां गंता ते कीर्तिवर्धन, तुम्हारे गर्भ से साक्षात भगवान का जन्म हुआ है और भगवान का यह अवतार महर्षि कपिल के रूप में प्रसिद्ध जाने जाएंगे। देवी देवहूति तो बड़ी प्रसन्न हुई, परंतु जय महर्षि कर्दम ने देखा कि ब्रह्मा जी के साथ उनके ऋषि पुत्र भी आए हुए हैं, दस ऋषि पुत्र। उनके साथ उस समय केवल नौ ऋषि पुत्र थे, क्योंकि नारद जी तो सारे संसार में विचरण किया करते हैं, इसीलिए नौ ऋषि पुत्रों को वह लेकर आए। जब उन्होंने देखा कि ब्रह्मा जी के नौ ऋषि पुत्र और मेरी नौ कन्याएं, बड़ा ही सुंदर जोड़ा होगा, तो ब्रह्मा जी की आज्ञा लेकर उन्होंने अपनी नौ कन्याओं का विवाह ब्रह्मा जी के नौ पुत्रों से करा दिया।
इस प्रकार पुत्रियों का विवाह करके देवी देवहूति को सांत्वना प्रदान करके भगवान कपिल को नमस्कार करके महर्षि कर्दम तो वन की ओर चले गए। अब घर में केवल माँ और बेटा ही बचे हैं। महर्षि कपिल बैठे हुए थे तो अपने पुत्र को एकांत में बैठा देखकर माता देवहूति उनके पास आई और उन्हें प्रणाम करते हुए कहने लगी, प्रभु निर्वीणाम नितराम भूमन असदिन्द्रिय दर्शना येन संभाव्यमानेन प्रपन्नान्धं तमः प्रभो। हे प्रभु, आज मैं आपको अपने पुत्र के रूप में नहीं, साक्षात भगवान के रूप में मान रही हूं। मैं आपसे केवल यही पूछना चाहती हूं कि मैंने अपने जीवन काल में इतने भोगों को भोगा है, इतनी सुव्यवस्था के साथ जीवन जिया है कि कोई सामान्य स्त्री ऐसे भोगों की कल्पना भी नहीं कर सकती। महाराज मनु जो चक्रवर्ती सम्राट हैं, उनकी मैं पुत्री हूं। महर्षि कर्दम के समान मेरे समर्थ पति हैं। अनुसुईया और अरुंधति जैसी मेरी तपस्विनी कन्याएं हैं। उसके बाद भी मेरा मन न जाने अशांत क्यों रहता है। इसीलिए आप सभी धर्मों को जानने वाले हैं, इसीलिए मेरे मन की अशांति को केवल आप ही दूर कर सकते हैं। मैं आपकी शरण में आती हूँ। माता देवहूति भगवान की स्तुति कर रही हैं। तम त्वागताहं शरणं शरण्यं स्वभृत्य संसारतरो कुठारं तं त्वागताहं शरणं शरण्यं स्वभृत्य संसारतरो कुठारं जिज्ञासयाहं प्रकृते पुरुषस्य नमामि सधर्मविदां पुरुषस्य नमामि सधर्मविदां शरणं शरणं स्वभृत्य संसारतरो कुठारं बोल भक्त वत्सल भगवान की। कि जब तक मैं जीवित रहूंगा तब तक यह सारा संसार, यह संसार के लोग ऐसे ही मेरे सामने रहेंगे, परंतु ऐसा नहीं होता। इसीलिए उसका मन घबरा जाता है, अशांत हो जाता है। इसीलिए मन को तृप्त तो केवल गोविंद कर सकते हैं, क्योंकि यह संसार है अधूरा, अपूर्ण। किसी को आज तक इस संसार से तृप्ति नहीं हुई, क्योंकि जो साइकिल वाला है वह बाइक वाले से चिढ़ता है, जो बाइक वाला है वह कार वाले से चिढ़ता है, जो कार वाला है वह ट्रक वाले से चिढ़ता है। इस प्रकार जितनी भी जितना भी पद बढ़ते जाता है उतनी ही ईर्ष्या का प्रभाव भी बढ़ता जाता है। इसीलिए माता, इस मन को तृप्त कोई नहीं कर सका है। मन को आप चाबी समझिए, चाबी को आप ताले के अंदर डालेंगे, अगर उल्टा घुमाएंगे तो ताला बंद हो जाता है और सुल्टा घुमाएंगे तो ताला उसी चाबी से खुल भी जाता है। उसी प्रकार यह मन भी, जो मनुष्य का मन है, वह संसार के बंधन का भी कारण है और मोक्ष का भी कारण है। क्योंकि यदि अपने मन को, जिनका बहुत बड़ा कारोबार था, तीस चालीस गाड़ियां भी उनकी चलती थी। एक बार वह बड़े प्रसन्न मन से भोजन कर रहे थे, परंतु उसी समय उनके लिए कॉल आया कि आपकी बीस गाड़ियां, उनका एक्सीडेंट हो गया है और वह नष्ट हो गई है। सेठ जी तो पहले प्रसन्न मन से भोजन कर रहे थे, परंतु जैसे ही उन्होंने सुना कि मेरा मेरी सारी संपत्ति बर्बाद हो गई है, कि तो उनको जो इतना अच्छा खाना लग रहा था वह उन्होंने खाना खाना ही भूल गए और सारा मन उनका उसी संपत्ति को सोचे।
बिहारी नंदलाल मेरो है।
राधे रमण।
गोविंद मेरो है, गोपाल मेरो है,
गोविंद मेरो है, गोपाल मेरो है,
गोविंद मेरो है, गोपाल मेरो है।